Very good afternoon guys, स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर मेरे चैनल Trading room insider पर। तो गाइस आज हम लोग बात करेंगे bank Nifty के बारे में, निफ्टी के बारे में, कैसा हमारा दिन रहा और हमने क्या-क्या इसमें किया आज और कल कैसे प्लान कर सकते हैं। तो चलिए चार्ट पर चलते हैं। तो गाइस मैंने आपको बताया था अपनी पिछली वीडियो में कि मार्केट जो Bank Nifty है वो एक रेंज बना रहा है, ठीक है। और वो रेंज जो बना रहा है वो इस तरह से कोई रेंज बना रहा है जिसका टॉप और लो मैंने आपको बताया था कि इसको मार्क कर लीजिए। ऊपर का जो लेवल था वो था 50,250 का और नीचे का जो लेवल बताया था आपको फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड थर्टी के आसपास का, ठीक है। तो मैंने आपको कहा था कि अगर आप सेफ़ प्लेयर्स हो, अगर आपको सेफली बाय करना है तो आप यहाँ पे बाय करो इसके ब्रेकआउट पर, और यहाँ से आपको सीधे मूवमेंट मिलेगी 660 तक, ठीक है। 600 से लेके 660 का एक चैनल यहाँ तक। तो मार्केट ने आज क्या किया, मार्केट ने ओपनिंग दी गैप अप में ब्रेकआउट दिया हमारे लेवल का, और आप देख सकते हो कैसे मार्केट यहाँ तक पहुँच गया ऑलमोस्ट अपने टारगेट पर, ठीक है। तो कल ये रैली रुकी नहीं अभी, ठीक है। कल भी क्या हो सकता है कि मार्केट कहीं ना कहीं इसको टच कर सकता है या इस चैनल तक कहीं आ सकता है। और जो मुझे लग रहा है कल मार्केट में कि एक चीज़ क्या हो सकती है, मार्केट में कुछ इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं कि मार्केट वापस से रीटेस्ट करने के लिए, एक रिट्रेसमेंट के लिए यहाँ तक वापस आना चाहिए 300 टू 200 तक के, अ, 300 टू 250 के बीच में आना चाहिए मार्केट को, ओके। ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखिए एक लॉजिक मैंने आपको पहले ही बताया था मार्केट में कि मार्केट का मूवमेंट कैसे रहता है अगर हम लोग कोई बॉक्स स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, ठीक है। मार्केट अगर मान चलो कोई साइडवेज मार्केट बना रहा है, ठीक है, यहाँ पे आप हाई और लो मार्क करते हो लेवल्स, ये एक बॉक्स पैटर्न हो गया हमारा। जब भी हमारे बॉक्स का ब्रेकआउट होगा तो मार्केट एक बार इस पॉइंट को रिटेस्ट करने के लिए ज़रूर आएगा, उसके बाद मार्केट अपसाइड मोमेंटम देगा, ठीक है। डाउन साइड में भी अगर मार्केट नीचे निकलता है तो एक बार इसको रिट्रेस करने के लिए आएगा इस बॉक्स को, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि इस लेवल तक ही आए, हो सकता है कि इसके अंदर भी थोड़ा यहाँ तक दिखा दे आपको, फिर वापस से ये डाउन साइड मूव करें। तो ये बिहेवियर होता है किसी भी एक बॉक्स की हम बात करें तो, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट ने जब अप मूव दिखाया यहाँ पे, तो मार्केट ऊपर तो गया बट रिट्रेसमेंट अभी हुई नहीं है। तो हो सकता है कल मार्केट कहीं ना कहीं इसको टच करके एक रिट्रेसमेंट दिखाए, रिट्रेसमेंट दिखाने के बाद मार्केट ऊपर तक चला जाए, ठीक है। और ऊपर अगर निकलेगा तो अब की बार इसके हाई का टारगेट होगा, और यहाँ से अगर रिट्रेस करता है, यहाँ से भी अगर कहीं रिट्रेस करता है तो ये समझो कि आपको अगेन इसी के ऊपर बाई करना है 250 के ऊपर, और आपका टारगेट कहीं ना कहीं इसका हाई रह सकता है, ठीक है। हाई रहेगा और हाई ब्रेक होने पे आपका नेक्स्ट टारगेट जो रहेगा इसका टॉप, ये जो कैंडल का ये जो टॉप है और इसके बाद जो लेवल रहेगा फिफ्टी वन थाउजेंड स्ट्रेट, कोई हडल नहीं, ठीक है। इस तरह से आप प्लान करके चल सकते हो विद प्रॉपर एसएल। आजकल मार्केट में प्रीमियम डीके बहुत हो रहे हैं, विक्स भी गिर रहे हैं, विक्स गिरता है तो प्रीमियम डीके भी बहुत होता है। तो ध्यान दीजिए कि आपको मार्केट में ट्रेड में अगर आप मान चलो यहाँ तक भी टिकते हो तो कहीं ना कहीं आपका आ, ये प्रीमियम डीके भी हो जाएगा। तो बेटर कि जो आपको प्रॉफिट मिल रहा है आप वो निकाल के चलो, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि मार्केट के साथ ही घूमना है आपको, तो जहाँ भी आपको प्रॉफिट मिल रहा है निकलो, ठीक है। क्योंकि हो सकता है, देखो ये अपना टारगेट है, बट ये गारंटी नहीं होती कि मार्केट यहाँ एकदम से पहुँचे। हो सकता है यहाँ पे आके थोड़ा कंसोलिडेशन करे, आपका प्रीमियम हंटिंग कर ले, उसके बाद मार्केट यहाँ पहुँच भी गया तो भी आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। तो बेटर जो प्रॉफिट मिल रहा है निकल जाओ। तो अब देखते हैं डाउन साइड में कैसे प्लान कर सकते हैं। देखो डाउन साइड तब तक नहीं होना गाइस जब तक आपको ये ब्रेक नहीं करता कौन से लेवल को। हमारा एक लेवल है नीचे, ये लेवल रहने वाला है फिफ्टी थाउजेंड का, एक ये बॉक्स पैटर्न बना रहा है, ठीक है। तो आपको कहीं ना कहीं इसका वेट करना है। ये लेवल होगा आपका फिफ्टी थाउजेंड का। फिफ्टी थाउजेंड अगर टूटता है तो कहीं ना कहीं आपको पहला टारगेट ये मिल जाएगा फोर्टीन फोर्टी नाइन नाइन फिफ्टी का, और दूसरा टारगेट आपको मिल जाएगा एट फिफ्टी का। इसके नीचे सिक्स फिफ्टी तक का प्लान कर सकते हो, ठीक है। लेकिन सेलिंग आपको कब करना है, फिफ्टी थाउजेंड के नीचे सस्टेन करता तभी करना है, बिना सस्टेन के मत करना, ओके। चलिए एक बार तुरंत हम लोग finnifty का चार्ट देख लेते हैं कि finnifty में आज क्या हुआ। अगर मैं finnifty की बात करूं, finnifty के भी मैंने आपको टारगेट बताए थे, अगर आपको याद होगा, ठीक है, कि मार्केट एक बॉक्स पैटर्न बना रहा है जिसका टारगेट मैंने आपको क्लियरली बताया था कि ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड हमारा एक हर्डल रहने वाला है, ओके। ये वाला जो मैंने आपको बॉक्स पैटर्न बनाया था, अगर आपको याद होगा तो ये वाला मैं थोड़ा क्लियरली बना रहा हूँ ये, ठीक है, जिसमें हमारा तीन सौ अस्सी का सपोर्ट और मैक्सिमम सपोर्ट है तीन सौ का। मैंने आपको सपोर्ट बताया था कि ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड का सपोर्ट रहने वाला है और ऊपर में three hundred four hundred twenty two four hundred का सब रेजिस्टेंस रहने वाला है। और फोर हंड्रेड को जैसे ही इसने ब्रेकआउट दिया, हाँ यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैप किया, वापस आया रिटेस्टिंग के लिए, बट मार्केट ने अगेन इसको ब्रेकआउट दिया और इसका मूव आप देख सकते हो टॉप हाई तक पहुँच गया, ओके। तो ये ट्रेड भी हमारे सक्सेसफुल रहे। अब बात करते हैं कल के लिए मैंने आपको bank Nifty बता दिया कैसे रहने वाला है। अब बात करते हैं निफ्टी के बारे में। तो निफ्टी आज देख सकते हो कुछ खासा मूवमेंट दिया नहीं मार्केट ने। तो निफ्टी जब ओपन हुआ थोड़ा सा कुछ पॉजिटिव मोमेंटम से पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया और अगेन लाइक एक हाई बना के मार्केट ने एक रेंज में ख़त्म कर दिया, ओके। हालांकि हमने यहाँ भी एक बॉक्स बनाया हुआ है, अगर आप देखोगे यहाँ रिजेक्शन हुए हैं, यहाँ पे रिजेक्शन हुए हैं, तो कहीं ना कहीं इसने एक ब्रेकआउट भी दिखाया मार्केट ने। ये ब्रेकआउट दिखाया तो हंड्रेड परसेंट मार्केट को ये लेवल मिलने वाला है, ठीक है। तैयार हो जाइए, आपको कल ये लेवल दिखेगा। इसके बाद अगर इसको ब्रेकआउट देता है तो कहीं ना कहीं आप टारगेट क्या ले सकते हो। अगेन आपको टारगेट कैसे डिसाइड करना है, मान चलो ये आपका एक बॉक्स का रेंज है, ठीक है। इस बॉक्स का रेंज के अगर रेंज को अगर आप इंक्रीज़ करोगे तो आपको कहीं ना कहीं दिखेगा एक 600 का टारगेट, ठीक है। 600 के लिए आप प्लान कर सकते हो और इसके ऊपर भी जाता है तो मार्केट कहीं ना कहीं आपको 636 के ऊपर भी दिखा सकता है, ठीक है। ये प्लान कर सकते हो आप अपसाइड के लिए। डाउन आपको कब रहना है? डाउन आपको रहना है जब इस वाले लो को ब्रेक करे, जो कि है 515 का, ठीक है। 515 ब्रेक होता है तो आपको पहला टारगेट मिलेगा 500 का, 15 पॉइंट का। और सेफली अगर आपको पुट बाई करना है तो आप इसके नीचे जब सस्टेन हो जाए मार्केट तो आप प्लान कर सकते हो। पहला टारगेट आपके क्या रहेगा? पहला टारगेट आपका आराम से मिल जाएगा आपको 450 का। अगला टारगेट आपको मिलेगा 418 का, ठीक है। 418 के आसपास जो इसका लो है, 425, 425 के आसपास का आपको मिल जाएगा। और गाइस जो भी मैं लेवल बता रहा हूँ आपको ध्यान दीजिए कि ये लेवल एक्यूरेट नहीं होता है, ये ऊपर नीचे आप कर सकते हो, 5-10 पॉइंट ऊपर नीचे कर सकते हो या बेटर चैनल बना सकते हो। अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसको मैं बात करूँगा कैसे, 420 टू 430 का एक रेंज बोल दूंगा, ठीक है। ये तो यहाँ पे मार्केट दिखना चाहिए, आप ऐसे प्लान कर सकते हो, ठीक है। चलो गाइज़ अभी तक के लिए इतना ही वीडियो में, कल के लिए हम लोग प्लान कर चुके हैं तो आप नज़र रखिएगा। और इम्पोर्टेंटली देखिए, मैं आपको कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप खाली अपने आ, आ, सीखने लर्निंग पर्पज़ के लिए आप ये टेस्ट कर सकते हैं, पेपर ट्रेड कर सकते हैं डेफिनेटली। और बाय द वे हम लोग आपको कोई भी क्वेरीज हो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। और फ्री TELEGRAM भी हम लोगों का है जिसमें हम कुछ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स एक साथ लर्निंग करते हैं और सीखते हैं, कोई भी पेड प्रोग्राम नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हो आप एक इंडिविजुअल के तौर पे आप आके ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में भी दे दिया है, तो आप फ्री हो, आराम से आके देखिए, उसको पेपर ट्रेड कीजिए और सीखिए मार्केट में, क्योंकि एट द एंड हम लोग सीखने के लिए आए हैं, ठीक है। हम लोग कोई अंधाधुंध ट्रेड करने के लिए नहीं आए हैं। तो मेरे जितने भी जितने भी मेरे एनालिसिस हैं ये सारे लर्निंग पर्पज़ के लिए हैं। चलो गाइस वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलो थैंक यू, आपका दिन शुभ हो।